नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel DEARGURUJI पर। और बेसिकली आज के इस वीडियो में दो से तीन चीज़ों के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ। बहुत सारे आप लोग के सवाल बन रहे हैं। देखिए, पहली बात तो जितने लोगों का Admission हो गया है वो लोग परेशान हैं कि अब जो Admission हो गया है, कॉलेज में गए थे वो लोग, कॉलेज में बहुत सारे प्रोसेस आप उनके साथ हुए होंगे और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक फ़ीस जमा कर दिया है और अब उनको जो है कॉलेज जाना है रिपोर्ट करने के लिए, उनके लिए भी ये वीडियो है। और इसके अलावा छोटी मोटी जो अपडेट्स हैं उसके लिए भी ये वीडियो है। तो जितने लोग भाई थर्ड फेज या सेकंड फेज वाले काउंसलिंग वाले थे, सेकंड फेज वालों की काउंसलिंग के लिए जो फ़ी अपडेट है वो आप सभी को पता है बढ़ा दिया गया है, पाँच दिसंबर तक कर दिया है। तो जितने लोगों ने अभी तक फ़ीस नहीं जमा किया है, पाँच दिसंबर तक आपके पास टाइम है, तो आप लोग वहाँ पे जाकर के फ़ीस जो है जमा कर सकते हैं अगर आपने अभी तक फ़ीस जो है जमा नहीं किया है। इसके अलावा थर्ड फेज़ की अगर हम बात करते हैं तो थर्ड फेज़ वालों के लिए जो है आज जो है चॉइस फिलिंग का आखिरी डेट है। और फोर्थ फेज की जो काउंसलिंग है, I hope आप सभी को पता ही होगा कि जो स्टार्ट है वो हो चुकी है। मैं एक बार फिर से आपको चेकआउट करके दिखा देता हूँ कि अगर हम फोर्थ फेज की अगर हम बात करते हैं, देखिए अगर हम यहाँ पर देखेंगे फोर्थ फेज के बारे में तो फेज़ फोर ही आपके सामने है। और फेज़ फोर में आप देखेंगे कि इसकी जो रजिस्ट्रेशन है चार दिसंबर यानी कि कल से स्टार्ट है। जी हाँ दोस्तों, कल से स्टार्ट है, तो आप लोग जो है कल से रजिस्ट्रेशन अपना कर सकते हैं। आज तीन दिसंबर है और यहाँ पर जो चॉइस फिलिंग की डेट है सेकंड फेज वालों के लिए, थर्ड फेज वालों के लिए वो आज लास्ट डेट है, तो कल से ये लोग भी जो है तैयार रहें। इसके अलावा मैंने आपको बता ही दिया जो इंपॉर्टेंट ये अपडेट थी। अब देखिए सिंपल सा हम लोग यहाँ पर किसके ऊपर बात करेंगे, सिंपल सा हम लोग बात करेंगे जितने लोग भाई Admission ले चुके हैं, फ़ीस जमा कर दिया है, अब क्या उनको कॉलेज जाना चाहिए, कॉलेज में क्या क्या लेके जाना है, तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ इसे डॉक्यूमेंट्स के बारे में। फिर से एक बार रिपीट कर देना चाहूँगा कि जितने लोगों को Admission लेना है भाई कॉलेज में, वो लोग ये डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मैंने दे रखा है, इतने डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाएँ। इतने अलावा भी कुछ और नहीं एक्स्ट्रा मांगा जा रहा है, यानी कि आपके देखो मैं इन शॉर्ट इसको बता देता हूँ, हाई स्कूल से लेकर के देखिए हाई स्कूल से लेकर के आपकी ग्रेजुएशन तक या आपने जो आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है वहाँ तक के मार्कशीट चाहिए विथ आपके ओरिजिनल मार्कशीट के साथ, जिसका अपीयरिंग था उसका अंक पत्र भी, मतलब आपका जो रिजल्ट आया होगा उससे काम चल जाएगा। इसके अलावा आपका आय जाति निवास चाहिए, आय जाति निवास के अलावा जो है आपका कैटेगरी सब कैटेगरी में आपका वो आ गया। इसके अलावा आपका जो है आय जाति निवास के अलावा अगर आपके और आपके पास और भी कोई आपका वेटेज सर्टिफिकेट हो आपने लगाया हो, जैसे डब्ल्यू एस हो गया, कुछ भी हो गया, तो आपको वो लगाना है। साथ ही साथ आपको एक पैन कार्ड रखना है, आधार कार्ड, देखो पैन या आधार में से कोई एक रख सकते हैं। इसके अलावा आपके पास फ़ोटोज़ चाहिए और फ़ोटोज़ कम से कम दस अपने पास रखिएगा। और साथ ही साथ आपके आपके जो फीस रिसिप्ट है, आपका जो एडमिट कार्ड है, आपका जो रिजल्ट है आया है, वो तीनों का फ़ोटो कॉपी अपने पास रखिएगा। बस सिंपल सा इतना चीज़ लेकर के जाना है और कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको नहीं रखना है। और आपका जो अलॉटमेंट लेटर मिला था वो आपको अपने पास यहाँ पर रखना है, ठीक है। इसके अलावा काफ़ी लोग और पूछ रहे थे सर कि अब मैंने कॉलेज में Admission ले लिया है, ठीक है, कॉलेज में Admission जिन्होंने ले लिया है उनको क्या करना चाहिए, उनको क्या नहीं करना चाहिए। तो भाई जिन्होंने कॉलेज में Admission ले लिया है उनके सामने सब्जेक्ट चूज करने का ऑप्शन अब दिया गया होगा। तो भाई आप लोग का जो सब्जेक्ट है मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि सब्जेक्ट किस तरीके से चूज करना है, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो कि मतलब मेरे को ये सब्जेक्ट मिल रहा है वो सब्जेक्ट मिल रहा है। आपके ग्रेजुएशन में जो सब्जेक्ट होंगे आपको उसके हिसाब से ही जो है सब्जेक्ट मिलेंगे, ठीक है। ग्रेजुएशन के आपने फाइनल ईयर में जो सब्जेक्ट ले रखा होगा उसके हिसाब से ही आपको सब्जेक्ट मिलेगा, तो बिल्कुल परेशान मत होइए। देखिए अगर आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हो, टेट सी टेट के थ्रू जाना चाहते हो, तो आपके ये सब्जेक्ट कहीं मायने नहीं रखेंगे, ठीक है। आपने जो भी सब्जेक्ट लिया है उससे कोई मतलब नहीं निकलने, निकलने वाला है आप अगर प्राइमरी टीचर बनना चाहते हो। लेकिन अगर आपको टीजीटी पीजीटी में जाना है, देखो टीजीटी और पीजीटी में अगर आपको टीचिंग करनी है तो आपको अपने सब्जेक्ट के ऊपर ध्यान देना होगा। और सब्जेक्ट का चुनाव आप लोग करो या ना करो भाई, आपको ग्रेजुएशन के हिसाब से मिलने वाला ही है, तो सब्जेक्ट कोई भी लो, बस उस पर अच्छी पकड़ बनाना, उसके लिए अच्छे से तैयारी करना। टीजीटी में भी पीजीटी में भी जो वैकेंसीज हैं आती रहती हैं, आपकी जितने जो भी आपके सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आपकी वैकेंसीज आती रहती है, उसकी परेश-, उसके लिए परेशान मत होइएगा। हिंदी है, हिंदी की वैकेंसी आती है, सिविक्स तक की वैकेंसी आती है। देखिए बायोलॉजी की इस बार नहीं है तो उसकी वजह से कैंसिल करा दी गई भर्ती, अब फिर से वैकेंसी आएगी तो बायोलॉजी भी आ जाएगा, तो बिल्कुल परेशान ना हो, सबके लिए वैकेंसी जो यहाँ पर आती है। तो जो भी आपको सब्जेक्ट मिला उसके हिसाब से तैयारी करते रहिए। और इसके अलावा सब्जेक्ट के ऊपर जो क्लासेस हैं आप जल्दी प्रोवाइड करूँगा, उसकी टेंशन आप लोग मत लीजिएगा। पूल काउंसलिंग की अगर हम बात करते हैं तो भाई पूल काउंसलिंग के बारे में काफ़ी लोग पूछ रहे थे, तो भाई जिसको कॉलेज नहीं मिला है, जिसको भी कॉलेज नहीं मिला है वो पूल काउंसलिंग में जो है हिस्सा जरूर ले सकते हैं। और मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि भाई पूल काउंसलिंग अगर आपको भाग लेना है तो पूल काउंसलिंग आपका कितनी तारीख से स्टार्ट हो रहा है, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। पूल काउंसलिंग जो है आपका स्टार्ट हो रहा है कितनी तारीख से भाई, यहाँ पर आप देखेंगे ये डाटा रिकाउंसलिंग यानी कि तेरह दिसंबर के आसपास जो है आपका पूल काउंसलिंग यहाँ पर देख सकते हैं। पूल काउंसलिंग जो आपका तेरह दिसंबर के बाद या चौदह तेरह दिसंबर से स्टार्ट होगा, तो आप लोग इसमें भाग ले सकते हैं। और अगर आप पूल काउंसलिंग भाग नहीं लेना चाहते हैं तो डायरेक्ट डायरेक्ट Admission भी भाग ले सकते हैं, बहुत सारी सीटें बची हुई हैं। अच्छा अगर हाँ एक इंपॉर्टेंट जानकारी ये है कि अगर कोई भाई अयोध्या डिस्ट्रिक्ट से है, अयोध्या डिस्ट्रिक्ट से है तो एक कॉलेज मैं आपको बता सजेस्ट करना चाहूँगा, प्राइवेट में वो कॉलेज है और वहाँ पर अच्छे खासे प्रैक्टिकल में नंबर्स भी मिलते हैं, तो आप लोग उस कॉलेज को ज्वाइन कर सकते हो। आर्ट की सीटें वहाँ पर शायद बची हुई हैं, आर्ट साइड वालों की सीटें, और साइंस की मुझे आइडिया नहीं है, तो आर्ट साइड की सीटें वहाँ पर शायद बची हैं। और ये जो है बेसिकली पड़ता तो है जे डी, इसका नाम है जे डी जे बी करके, अब code J D J B Dhanwari Khemapur करके इस कॉलेज का नाम है। तो आप लोग चाहो तो इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो जो इधर आ सकते हैं। तो पहले एक बार जे डी जे बी का आप लोग लोकेशन, लोकेशन पता कर लीजिएगा। यहाँ पे प्रैक्टिकल में अच्छे खासे मतलब वन नाइन्टी प्लस नंबर्स दो सौ में मिल जाते हैं। और स्कूल भी आने जाने की कोई खास यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आप स्कूल जाओ चाहे ना जाओ, वो सब कुछ वहाँ पर जो एच ओ डी है वो आराम से मैनेज कर लेते हैं, उसकी दिक्कत नहीं है। इस कॉलेज के बारे में मुझे इतना आइडिया है, तो आप लोग चाहो तो इस कॉलेज में एडमिशन जो है ले सकते हो, जो भी इस साइड के हैं, इस एरिए के हैं, ठीक है। तो बस यही छोटी सी जानकारी आपको यहाँ पर देनी थी। तो अगर आपको इस वीडियो ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और इसी तरह के वीडियोस मैं आपको देता रहूँगा। अगर आपके कोई सवाल हो तो आप लोग कमेंट करके जरूर पूछिएगा। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।